Hi everyone in good morning कैसे हैं आप सब? होप करते हैं कि बेहद ही अच्छे होंगे। आज के इस नए सफ़र में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो सो एवरीवन आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छा वीडियो लेके आई हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ देसी तरीके से कोहड़ौरी बरी। तो आप लोग वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिएगा। बहुत ही अच्छा वीडियो है, बहुत इंटरेस्टिंग और मज़ेदार। तो अब चलिए स्टार्ट ही करते हैं देरी किस बात की। ये बड़ी ना ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी के घर में कोहड़ौरी बड़ी ना बने तो हमें लगा अपने घरों में क्यों ना बनाया जाए बड़ी। मैं बढ़िया मेरे पापा जी लाए थे मार्केट से तीन ठो बढ़िया लाई, बहुत बड़ा बजरा बढ़िया है। इतने बढ़िया में ना काफ़ी हो जाएगा, इसको कद्दू भी बोलते हैं, गाँव में बढ़िया ज़्यादातर बोलते हैं। अब का दाल फुला दी है मम्मी तसला में उड़द का और उड़द और चना का दाल फुला दी है, भिगो दी है, गर्म पानी करके फुलाए हैं जो कि जल्दी भींगे। दो घंटे में दाल ना बहुत अच्छे से भींग जाएँगे। इधर मॉर्निंग का काम कंप्लीट कर लेती हूँ। कम से कम दो, तीन, चार के जी तो उड़द उड़द का दाल है और दो के जी चने की दाल है तो काफ़ी हो जाएगा। अब इसको ढक देते हैं जो कि बहुत जल्दी फूल जाए दाल। ढक दिए हैं, अब मैं कर लेती हूँ काम। भाई साहब बरिया का छिलका उतारना शुरू कर दिया है। बसुला से छिलका उतारने में बहुत अच्छा रहता है, आसान भी रहता है। पहसुल से बहुत हमें डिफ़िकल्ट लगता है, इसलिए मैं उतरवा रही हूँ। बलिया का छिलका उतार लिए हैं, आप काट काट रहा है, टुकड़ा टुकड़ा काट लेंगे, कट कर लेंगे ना, क्लीन करते बनेगा। बहुत अच्छा बलिया, ताज़ा ताज़ा पापा जी तोड़वा के लाए हैं। फिर गोरनी से गोरेंगे, ग्रेस करेंगे और टोकनी में रखेंगे, जो भी इसमें का पानी होगा ना नीचे निकल जाएगा। इसके दाने कितने अच्छे अच्छे हैं। तो सब लोग मिलके करेंगे तो हेल्प सब लोग थोड़ा थोड़ा करवा देंगे ना, तो बहुत जल्दी हो जाएगा। बाल्टिया में पानी रख लिए हैं, इसी में टुकड़ा टुकड़ा कर करके रखते जाएँगे। और धूप तो भगवान बहुत अच्छा निकाले हुए हैं, ऐसे ही धूप एक हफ़्ते रहती ना तो बड़ी बहुत अच्छे से सूख जाती। भगवान से दुआ है, भगवान की दुआ है।
हम दुआ देते हैं कि आज दोपहर पानी गोरब हम अपन
टोकनी में ऐसे रख लेंगे, पानी में क्लीन करेंगे।
एक बोरिया धो दे
ये टोपरी में ना केला ला लिए थे कच्चा, पता नहीं इसका दूध लग गया है, तो इतना भी क्लीन करती हूँ तब भी नहीं छूटता वो। मम्मी अभी पूरा खर्रे से खरर खरर के वो करती थी। मैं मॉर्निंग का काम भी कंप्लीट कर चुकी हूँ।
अब ना पूरा छिलका उतार चुका है टुकड़ा टुकड़ा करके क्लीन करके टोकनी में रख लिया है। अब ग्रीस कर रहा है। हम लोग बिलैया बोलते हैं, गोरनी बिलैया से। पूरा ग्रीस करके रखते जाऊँगी टोकनी में। जो भी उसका पानी होगा तो नीचे निकलता जाएगा टब में। दाल बहुत अच्छे से फूल गई थी, मम्मी अब क्लीन करेंगी। तो आ गई हैं नल के पास जहाँ नहानी बनी हुई है। टंकी यहाँ पास बहुत ज़्यादा पानी था तो मम्मी बोली यहीं पास क्लीन कर लूँगी। तो अच्छा रहेगा नहीं, आँगन पे कितना ज़्यादा पानी ले जाओगी। ज़्यादा पानी भी लगता है और उड़द के दाल क्लीन करने में कुछ ज़्यादा ही टाइम लग जाता है। उसमें छिलका बहुत ही ज़्यादा रहते हैं। अपने हाथों से बनाई हुई दाल है ना, इसीलिए अपने हाथों से बना हुआ दाल बहुत अच्छा रहता है। लोग मार्केट नहीं जाते हैं लेने, घर में बनाए रहते हैं तो सब चीज़ बनाने के लिए ठीक रहता है। तो वैसे ही क्लीन कर करके मम्मी ला देंगे टोकनी तो उसी में छान छान करके रखते जाएँगे। कितना ज़्यादा छिलका इसमें है, कुछ इस तरीके से है, क्लीन कर लेगी।
मैं आ गई हूँ धनिया पत्ती तोड़ने बगिया में। बगिया में बहुत ज़्यादा धनिया पत्ती है तो तोड़ के ले जाएँगे तो डालेंगे कोहड़ौरी बड़ी में। कम से कम से कम आधा के जी तक 500 ग्राम तक तोड़ाई कर लेंगे ना तो हो जाएगा। बहुत अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी हो गई है, यूरिया डाल दिए थे तो और जल्दी सक्सेस हो गई।
अपने घरों में सब रहता है तो मार्केट जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ती। हरी मिर्च तोड़ के रख दिए हैं घर पे, आदि भी है और हरी धनिया पत्ती, लहसुन सब अवेलेबल है घरों पे ही। अब तोड़ाई कर लेते हैं धनिया पत्ती की। बड़े बड़े रहते हैं तो जल्दी होता है तोड़ाई करने में, नहीं छोटे छोटे रहते हैं तो काफ़ी टाइम भी लग जाता है। अभी एक बार और बुवाई कर देंगे, दाना ला लिए हैं मार्केट से तो बो देंगे तो हो जाएगा। अभी तो यही है, बहुत दिन, बहुत दिनों तक चलेगी। टोकनी में रखते जाएँगे तोड़ तोड़ के।
धनिया पत्ती लेके घर आ गई हूँ, कुछ ज़्यादा ले आई हूँ एक टोकनी और छिलका भी उतर चुका है लहसुन का, इधर उड़द का दाल भी।
पूरा दाल क्लीन हो गई है, टोकनी मम्मी छान के रख ली है। अब भाई साहब ले जाएगा चक्की, बहुत ज़्यादा दाल है ना, सिलबट्टे में नहीं पीस पाएँगे, थक जाएँगे, हमारी भी तबीयत ठीक नहीं है और मम्मी की भी। तो धूप निकला हुआ है, लगा कि बरी बना लेते हैं, नहीं फिर से पानी ना गिरने लगे, इसलिए हम लोग ले जाएँगे चक्की में तो पिसवा देंगे दाल को। टिफिन में भर रहा है, पूरा रख लेना, दो टिफिन में आ जाएगा, कम से कम सात आठ के जी दाल होगी। दबा दबा के भरना जो कि आ जाए दो टिफिन में। और इधर मैं मसाला रेडी कर लेती हूँ, अभी लाइट चली गई थी, धनिया पाउडर बनाना है, लाइट आ गई है। और मिर्ची का पूरा डंठल तोड़ना है, बहुत ज़्यादा मिर्चा तो कुछ ज़्यादा ला लिए हैं, जब तीखा तीखा बरी बनेगी ना तो अच्छा रहता है तीखा। अब डंठल की तोड़ाई कर लेते हैं, मिर्ची की तोड़वाओ भाई साहब जल्दी हो जाए, नहीं धूप निकल जाएगी। और टाइम को हो रहे हैं दस बज चुके हैं, जल्दी जल्दी तोड़ तोड़ के रख लेंगे थाली में।
हरे हरा सब डालेंगे, हरी धनिया। ऐसे ही पूरा डंठल तोड़ तोड़ के थाली में रख जाए, रखते जाएँगे। टाइम तो कुछ ज़्यादा लग जाता है इसमें डंठल तोड़ने में। खेते में ऐसे जल्दी जल्दी तोड़ के आई और वहाँ तो डंठल नहीं तोड़ी लगा, घर में जाएँगे तो तोड़ेंगे। और इधर टेबलेट भी खाती जाती हूँ। मेरे को तो एक हफ़्ते के लिए टेबलेट दे दिए हैं डॉक्टर साहब। इतना ज़्यादा मुँह सूख जाता है, पूरा सूखा सूखा हो जाता है। कितनी बार पानी पी लेती हूँ तब भी। अब मिर्चा कुछ ज़्यादा कम से कम एक के जी तक ना हो जाए। नगद कुछ दाल डाल मम्मी फुला दी है तो नगद मिर्चा लग जाएगा, एक के जी न लग।
मिर्ची का पूरा डंठल तोड़ दिए हैं। इतना ज़्यादा डंठल निकला हुआ है मिर्ची का, इतना ज़्यादा। और मिर्ची एक थाली है। मसाला पूरा रेडी है, बुन बुन के तैयार कर लिए हैं। लहसुन, मिर्ची, चैली पत्ता, जीरा और मेथी मम्मी बुन तवे में पूरा मसाला, आल टू आल मसाला पूरा लगता है। धनिया पत्ती है, सब मिक्सर ग्राइंडर में आप पीसेंगे। इस अभी इसका छिलका भी उतारना है तो मैं तब तक पीसूँगी ना तो मम्मी छिलका उतार देगी आदि का। कुछ ज़्यादा लहसुन ले लिए हैं। अगर लाइट साथ दे देगी ना तो मैं पूरा मसाला ग्राइंड करके रख दूँगी। नहीं, अगर लाइट चली गई तो सिलबट्टे में घिसते घिसते हालत बैंड हो जाएगी, <laughs> लाइट ना जाएगी। मैं जल्दी जल्दी झटपट से पीसूँगी ना तो पूरा मसाला ग्राइंड करके कढ़ाई में रखते जाएँगे। कुछ इस तरीके से पीस पीस के तैयार करती जाती हूँ। और ये रही मिर्ची मिर्ची इतना ज़्यादा खांसी आने लगी मिर्ची पीसने में।
अब पूरा मिक्सर जार में आधी भर के रख लिए हैं, आधा के जी से ऊपर आधी होगी। अपने घर में हम, हमारे घर में है तो मैं कुछ ज़्यादा ज़्यादा मसाला ले रही हूँ। चम्मच के सहारे से चला चला के पीसना पड़ता है, नहीं एक ही एक ही बार में नहीं पिस पाता। आधी तो ग्राइंड हो गई है, अभी बची हुई थाली में रख दिए थे, एक बार में नहीं आ रहा था, लगा दो बार में पीस लेंगे तो अच्छा रहेगा। अब पूरा इसमें कढ़ाई में पलट देंगे, लग रहा है कढ़ाई मसाला हो जाएगा।
अब पूरा मसाला ग्राइंड करके रख दी हूँ। अब दाल भी पीस के आ गई है चक्की से। अब मैं जाऊँगी नहाने, फिर आप लोगों से मिलती हूँ। अब मैं नहा के आ चुकी हूँ और मम्मी इधर तैयारियाँ करने लगी। सब लोग खाना खाएँ, अब बरी देंगे। अब टाइम को हो रहे हैं तीन बज चुके हैं तो झटपट से ही बनाना पड़ेगा। तो मम्मी मसाला मिक्स करने लगी और जो बरिया था ना उसमें इतना ज़्यादा पानी निकलता है, मम्मी हाथ की सहायता से दबा दबा के भगोना में रखती जाती हैं और मैं भी हेल्प करवा लेती हूँ, जो कि झटपट से हो जाएगा ना तो थोड़ा बहुत धूप आज का लग जाएगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और करी कुछ ज़्यादा है
जब बरिया ज़्यादा रहता है और दाल दोनों एक बराबरी रहते हैं तो अच्छा रहता है। दाल तो सिलबट्टे जैसी पिसी हुई है चक्की में। मैं कुछ भी बनाया करूँगी ना चक्की भिजवा दूँगी, बट सिलबट्टे का तो और टेस्ट रहता है। बट क्या करूँ, तबीयत तो नहीं ठीक थी, नहीं हम लोग सिलबट्टी में ही पीस लेती। मैं और मम्मी मिक्स करने लगी, एक ही भगोनों में नहीं बन रहा था, दो ठो में पलट लिए हैं तो कर रहे हैं, जितना अच्छा मिक्स कर देंगे उतनी अच्छी बरी बनेगी, ऐसे ही फेंट लेंगे।
अब मैं जाऊंगी छत पे बरी बनाने और मिक्स कर लिए हैं, पूरा एकदम रेडी हो गया है, टटिया भी बन गया है। भाई साहब टटिया बना दिया था और ये रही धनिया सुखवाए हुए थे, धूप निकला हुआ था तो ये भर रहा है बोरी में, अच्छे से भरना, गिराना नहीं। और मस्त पूरा मिक्स कर चुके हैं, दो ठो में रख लिए हैं, एक में नहीं बनता था मिक्स करते तो लगा दो ठो में कर लेंगे तो दो ठो भगोना में तो अच्छे से बन जाएगा। अब ले जाएंगे छत में और टाइम को समथिंग हो रही है, तीन बज चुके हैं।
पकड़ो जल्दी बोरी। आठ बज चुके।
अब मैं ले जाऊंगी छत पे, फिर आप लोगों से छतों में मिलेंगे।
करा लिए तक जाने कह सुनीता भाई।
आ गई हूँ छतों में, मम्मी हम और भाई साहब आ गया है। अब देना स्टार्ट ही करते हैं, देरी किस बात की, अभी तो धूप निकला ही हुआ है, तीन बज रहे हैं टाइम को। अब बनाते हैं, वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिएगा।
ये ला रहा
सूटर पहन के आए हैं जो कि बार बार नीचे न जाना पड़े और जल्दी जल्दी से बनाते हैं, नहीं ठंड बहुत कड़ी आ जाएगी फिर।
इतनी
और इतनी बड़ी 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 बनाएंगे। ये टटिया कांस का टटिया बनाए हुए हैं, बहुत अच्छी बली बनेगी इसमें।
मम्मी, हम और भाई साहब तीनों लोग बरी बनाना शुरू कर दिए हैं टटिया में। हमारे यहाँ के रीति रिवाज जब कोहड़ौरी बरी बनती है ना तो कांच से टटिया बना लेते हैं, उसी में बरी देते हैं। इसी तरह हमारे यहाँ की रीति रिवाज है तो हम लोग निभाते हैं। तीनों लोग झटपट झटपट से बरी बना बना के तैयार कर लेंगे। आप लोग देखिए कि हम लोग देसी तरीके से कोहड़ौरी बरी बना बना के तैयार कैसे कर रहे हैं। मेरे सबसे अच्छे और प्यारे साथियों, किसी ने खूब ही कहा है कि दुनिया आपकी सलाह से नहीं बदलेगी, दुनिया आपकी सलाह से नहीं बदलेगी, दुनिया आपके उदाहरण से बदलेगी। <laughs> यही बात।
सारा बरी बना चुके हैं, अभी थोड़ा सा और बचा हुआ है। अब ठंड का टाइम आ गया है, लग रहा है कितना जल्दी जल्दी बरी बन जाए। कैसे बरी बना रही हूँ, हमारे यहाँ तो इस तरह बरी बनी जाती है, कोहड़ौरी बरी, बरिया की बरी बोलते हैं। बहुत अच्छी बरी होती है, दाल में तो बहुत स्पेशलिस्टी होती है और यमी यमी सा होता है। का मम्मी बरी बनाई थी आज?
हाँ बरी बनाई थे।
अब पालक का बुढ़वा डाल।
अपने अपने रीति में सब चीज़ के लागत है।
अच्छा, अपने अपने रीत में सब चीज लागत है। <laughs> अपने घर में बना ले तो मस्त रहा था, मी लागत रहा कि कब हम बरी खाए के मिल।
दू दू ठे बरी है देखिले दू दू ठे।
पालक का बुढ़वा डाल।
तो जल्दी जल्दी बनवा लेते हैं, अब देरी की काहे कर काहे के लिए कर रही हूँ।
पालक का।
भाई साहब नीचे चला गया है, पापा कुछ काम के लिए बुला रहे हैं तो मैं और मम्मी दोनों लोग बना रही हूँ। लग रहा है कितना जल्दी बन जाए बरी और हाथ में जलन भी होने लगी, हाथ से मिक्स कर दिए हैं ना तो बहुत तेज़ी से जलन हो रहा है। जैसे ही मैं बरी बना के खा लूँ होंगी तो कुछ ठंडा वाला तेल लगा लूँगी जो कि ठंडा ठंडा लगे। तो ये बरी आप लोगों को कैसी लग रही है? एक टटिया भर भर के तैयार कर रही हूँ और अच्छी अच्छी हमारे यहाँ तो इसी तरह हाथों से बनाई जाती है बरी कोहड़ौरी बरी।
मैं बरी बना चुकी हूँ, बहुत अच्छे से बरी बन बन के तैयार है। कम से कम ए, एक हफ़्ते में ना बहुत अच्छे से सूख जाएगी बरी। अच्छे से कड़ी कड़ी धूप निकलेगी ना, भगवान धूप निकालेंगे ना तो एक हफ़्ते में बहुत अच्छे से सूख जाएगी और खाने लायक हो जाएगी। कुछ इस तरीके से बना बना के तैयार कर चुके हैं बरी। और टाइम को हो रही हैं, साढ़े चार बज चुके हैं, बहुत तेज़ी से ठंड लग रही है। कैसी लगी बरी आप लोगों को? गाइस मैं बरी बना चुकी हूँ और मैं अब जाऊँगी घर। अब ठंड का टाइम आ ही गया है। टाइम को हो रहे हैं साढ़े चार बज चुके हैं। तो मैं यही कुछ बातों ही बातों में मैं अपनी वीडियो को एंड करने जा रही हूँ। होप करती हूँ कि आज का वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को लाइक करिए, नए होंगे तो सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, ताकि मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छा अच्छा वीडियो लेके आ सकूँ। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, रखिए अपना ख्याल।